हाय हेलो नमस्ते and welcome back to my channel and wish you all happy Holika Dahan. And guys I hope कि आप सभी को पता होगा कि Holika Dahan हम क्यों सेलिब्रेट करते हैं। तो आप सबने प्रहलाद और हिरण्यकश्यपु का स्टोरी सुना होगा। प्रहलाद और हिरण्यकश्यपु दोनों मीन्स उनका रिलेशन फादर एंड सन वाला था, बट उनके सिचुएशंस वैसे नहीं थे, क्योंकि प्रहलाद जो है वो डिवोटी था भगवान विष्णु का एंड जो हिरण्यकश्यपु है वो अपने आप को ही गॉड मानता था। वो चाहता था कि उसका जो बेटा है हिरण्यकश्यपु को ही गॉड माने, ना कि भगवान विष्णु को। भगवान विष्णु को बहुत बड़ा वो एनिमी था, शत्रु था, ऐसा मान सकते हो आप। तो हिरण्यकश्यपु ने क्या किया कि अपनी बहन को होलिका को बुलाया, उससे बोला कि तुम आ, ये जो हवन कुंड है उसके ऊपर इससे लेके बैठ जाओ एंड तुम्हारे पास वो जादुई शॉल है, तुम उससे बच जाओगी एंड वो मर जाएगा। अपने बेटों को मारने का पूरा प्लान था इसका। वो चाहता था किसी भी तरह से जो हिरण्यकश्यपु है, किसी भी तरह से चाहता था कि प्रहलाद को वो अपना डिवोटी बना ले इंस्टेड ऑफ भगवान विष्णु। बट जो प्रहलाद है उसकी भक्ति इतनी ज़्यादा अच्छी थी, इतनी ज़्यादा गहरी थी कि उसने हिरण्यकश्यपु ने कितने भी हथकंडे अपना वो काम नहीं आए। एंड उसके जो भगवान विष्णु ने हर टाइम पे सपोर्ट किया, हर टाइम पे प्रहलाद की हेल्प की है एंड उसे बचा लिया है। सो गाइज इस स्टोरी में होता क्या है कि जब हवन कुंड पे होलिका बैठती है तो बहुत तेज़ हवा चलती है एंड हवा चलती ऑटोमेटिक नहीं है, उसे पवन देव से बोल के चलाया जाता है, बोल के कि बहुत तेज़ आपको बहना है कि जो होलिका का ऊपर जो शॉल है वो शॉल उड़ जाएगा। तो भगवान विष्णु के ऑर्डर को फॉलो किया पवन देव ने एंड वो जो शॉल था वो उड़ गया। एंड उसके साथ क्या हुआ कि प्रहलाद को भगवान विष्णु ने बचा लिया और होलिका उसमें जल के भस्म हो गई। So this is the reason कि हम Holika Dahan सेलिब्रेट करते हैं। एंड गाइज जब subharti में मैं आई थी, इससे पहली बार, इससे पहले वाले ईयर में क्या हुआ कि मुझे इतना इंटरेस्ट नहीं था घूमने फिरने में, तो मैं अपने रूम पे ही रहती थी। मुझे ऑलमोस्ट ये पता ही चलता था कि क्या कुछ कब सेलिब्रेट हो रहा है। बट गाइज अब तो मैं इतनी ज़्यादा ट्रैवल करने में माहिर हो चुकी हूँ कि मैं मॉर्निंग होती ही मॉर्निंग वॉक पर निकल जाती हूँ। एंड मैंने मॉर्निंग में ही देखा था कि Holika Dahan की पूरी प्लानिंग हो चुकी है, वहाँ पे पूरा हवन कुंड सज के रेडी हो चुका है। एंड वहाँ पे लिखा था कि सात बजे हमें वहाँ पे गैदर होना है। एंड जब हम गैदर हुए, देखा हमने, वैसे मॉर्निंग से कोई नहीं दिख रहा था यार, मतलब मुझे लग रहा था यूनिवर्सिटी में कोई है ही नहीं। बट जब शाम में सात बजे मैं आया, धीरे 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 करके इतने सारे लोग गैदर हो गए, वाओ। एंड उसके बाद में यहाँ के जो मीन्स यूनिवर्सिटी के जो लोग स्पेशल लोग हैं, स्पेशल लोग नहीं बोलो, मीन्स जिन लोग को इंटरेस्ट था पूजा करने में, वो लोग आए एंड उन्होंने पूजा किया। ऑलमोस्ट हमें तो पता नहीं था इसमें क्या कुछ में करना होता, सो हम देख रहे थे बस। एंड हमारे यहाँ जब Holika Dahan होता है तो हमारे यहाँ एक रस्म होती है, मीन्स होलिका जिस दिन है उस दिन मम्मी क्या करती थी कि हमें उबटन लगाती थी। उबटन जो था हमारे बॉडी को प्यूरिफाई करने का काम करता था, जो भी हमारे अंदर की इम्प्योरिटीज़ हैं उसको निकालने का काम करता था। एंड जो गोबर के उपले होते हैं, काउ डंग केक, उसके ऊपर उसको रखा जाता था, थोड़ी सी सरसों रखी जाती थी और उसके बाद में इन चीज़ों को ले जाकर हम जहाँ पे Holika Dahan होने वाला है, जहाँ उसका बना रहता था हवन कुंड, वहाँ पे रख देते थे। एंड हमारे यहाँ जब Holika Dahan होता था तो नाइट में मुझे लगता है कि ग्यारह बारह बजे, बारह या फिर एक बजे के नियर अबाउट होता था। एंड यहाँ पे मैं फ़र्स्ट टाइम देख रही हूँ क्योंकि इससे पहले मुझे कोई मौका नहीं मिला था। तो सात बजे ही हो रहा था, इसलिए हमें हॉस्टल से अलाउ हो गया एंड हम आ गए यहाँ देखने के लिए। तो फिर हमने देखा कि यहाँ पे रिचुअल्स बहुत अच्छे लगे। जब Holika Dahan का सेरेमनी ख़त्म हुआ, उसके बाद में आ, जो यहाँ पे पंडित जी थे उन्होंने सभी बच्चों को प्रसाद प्रसाद बांटा, गुजिया था। एंड उसके बाद सबको अबीर लगाया हमने। एंड वहाँ पे हमने हैप्पी छोटी होली ऐसे करके हमने सेलिब्रेट किया, काफ़ी हमें अच्छा लगा। एंड गाइज मीन्स आप सबको पता होना चाहिए कि Holika Dahan बस एक रिचुअल नहीं है। इस दिन आपको आपके अंदर के जितने भी बैड हैबिट्स हैं, such as arrogance, anger, laziness, इन सभी चीज़ों को आप खुद हटाओ। यही आपके लिए होली का बेस्ट गिफ्ट हो सकता है, क्योंकि आपके दुश्मन बाहर नहीं है। आप जिसको मानते हो कि ये हमारा एनिमी है, नहीं है, वो कुछ नहीं है, आप बस मानते हो इसलिए। बट आप अगर अपने अंदर के जो एरोगेंस है, लेजीनेस है एंड जो एंगर है, इन चीज़ों को अगर कंट्रोल कर लेते हो एंड इनको आप ऐसा उनको बोलो कि नहीं तुम बाद में आना, अभी मुझे मेरा काम करने दो, तो आप बहुत आगे जा सकते हो गाइस। सो आप सभी को अपने जो यंगर्स हैं उन्हें आप ये सारी चीज़ शेयर करनी चाहिए। एंड गाइस आप देख सकते हैं जो छोटे छोटे बच्चे दिख रहे हैं वो मेरे जूनियर्स हैं एंड इसमें बैचमेट्स भी हैं। तो वो लोग बस फोटोज़ में आने के लिए ऐसे राउंड राउंड कर रहे थे। ऐसे परिक्रमा करनी अच्छी बात होती है। एंड क्योंकि फ्लेम इतना हाई था कि किसी से टॉलरेट नहीं हो रहा था। देख रहे हैं आप कैसे भाग रहे हैं वो लोग, भाग के बचते बचते ऐसा कर रहे हैं। सो, काफ़ी हमें मज़ा आया, हमने काफ़ी इंजॉय किया guys and it was really nice. So यही था हमारा Holika Dahan का फेस्टिवल। I hope आप सबको अच्छा लगा होगा एंड आप लोगों को अगर नहीं पता होगा तो इससे आपको पता चला होगा इसके पीछे की स्टोरी क्या है, क्योंकि हमारे इंडिया में जो कुछ भी फेस्टिवल्स हम सेलिब्रेट करते हैं उसके पीछे कोई ना कोई बहुत बड़ा रीज़न होता है। एंड इसके पीछे यही रीज़न था कि बुराई पर अच्छाई की जीत हुई है, इसलिए हम इसे Holika Dahan को सेलिब्रेट करते हैं। एंड जितनी भी हमारे अंदर की बुराइयाँ उसे हम छोड़ते हैं ताकि अपकमिंग टाइम में हम अपने आप को बेस्ट बना सकें, सेल्फ डिसिप्लिन बना सकें एंड जो सक्सेस हम चाहते हैं वो हमें मिल सके। सो, अब बात करती हूँ मैं खुद की, तो फिर आज थोड़ा सा ट्रेडिशनल मैंने ट्राई किया था आउटफिट। तो आज मैंने कुर्ती एंड स्कर्ट के साथ एक दुपट्टा लिया था एंड नोज़ कफ भी मैंने ट्राई किया था। एंड मेरी मम्मी को जब पता चला मैंने नोज़ कफ खरीदा है बाहर से, तो वो मुझे डांटेंगे क्यों, क्योंकि उनका कहना है कि बेटा अब तो तू नोज़ पियर्सिंग करा ले, बट मैं कराने को रेडी ही नहीं हूँ, क्योंकि बिना नोज़ पियर्सिंग के ऐसे थोड़ी कोई नहीं रह सकता है। यार मुझे ऐसे ही अच्छा लगता है नोज़ कफ्स पहनना, तो मैं वही पहनूंगी। एंड नोज़ पियर्सिंग में मुझे बहुत पेन होगा इसलिए मैं नहीं करा रही हूँ।
सो गाइज़ अभी भी मेरी सर्दी थोड़ी बहुत है, इसलिए आप लोगों को थोड़ा बहुत पता चल रहा होगा। बार बार मैं ऐसा कर रही हूँ तो आपको मालूम पड़ ही जाता होगा। एंड खांसी भी थोड़ी बहुत आ ही रही है। बट आवाज़ पहले से काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव हो गया है। So guys it was my look आप देख सकते हो। बहुत ही ज़्यादा सिंपल एंड एलिगेंट सा लुक है। No makeup only bindi and nose cuff and मैंने सिंपल सा पॉइंट बना रखा है एंड दुपट्टा। तो मुझे तो लगा काफ़ी अच्छा क्योंकि काफ़ी सारे लोगों ने कल ऐसा कमेंट किया कि मैं तुम्हें पहचान ही नहीं पा रही हूँ। आई जस्ट आस्क वाई क्योंकि मैंने ट्रेडिशनल बहुत कम पहनती हूँ, इसीलिए लोगों ने बोला। एंड गाइज़ ये देख सकते हो Holika Dahan होने के पहले का ये है, जो मैं शाम को ही आई थी देखने के लिए पाँच बजे तक कि क्या वहाँ का सेटअप है, क्या चल रहा है। तो फिर गई वहाँ, थोड़ा मैंने भी पूजा कर लिया एंड प्रणाम वणाम कर लिया, उससे ज़्यादा तो मुझे कुछ आता नहीं है। गाइज़ बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग ये फेस्टिवल होता है एंड ये भाई है मेरा युवराज। एंड हमने इसमें काफ़ी सारे फ़ोटोज़ वीडियोज़ कलेक्ट किए एंड गाइज़ ये मेमोरीज़ है हमारे लिए। So just keep supporting me and ऐसी बहुत सारे मैं, मेरी लाइफ में जो कुछ चलती रहती है, मैं उसे शेयर करती रहूँगी। एंड आई होप कि आपको ये फेस्टिवल अच्छा लगता होगा। मुझे तो होली बहुत पसंद है यार। गाइज़ मैं बहुत ज़्यादा मिस कर रही हूँ अपने घर को। इस टाइम पे घर पे बहुत हमें मज़ा आता था क्योंकि होली एक ऐसा फेस्टिवल है जब हम अपने पेरेंट्स के साथ रहते हैं, वहाँ पे न्यू जो आउटफिट्स है वो ट्राई करते हैं, बहुत सारा खाना वाना भी मिलता है। एंड हॉस्टल में तो ऐसा कंडीशन है कि जो हॉस्टल में मेस वाले भैया हैं तो उन्हें भी तो घर जाना होता है, तो फिर वो लोग भी घर गए, तो दोपहर का हमारा खाना भी नहीं है आज। इट्स ओके होता तो हम रह लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है, शाम को तो मिल ही जाएगा। एंड गाइज बहुत जल्द आपको ब्लॉग मिलेगा how I celebrated my Holi, तो उस वीडियो का भी आप वेट करोगे, मुझे पता है। Guys just keep supporting me, loving me and thanks for watching my videos. Love you all, bye bye and see you soon in next video. And don't forget to like, subscribe and share my videos. Thank you guys for watching my video. And it was the look of my Holika Dahan. Bye bye.